मरने के बाद इंसान कहाँ पे जाते हैं और क्या देख पाते हैं? कुछ लोग हैं जो सच में मरने के बाद जिंदा हुए। उनका कहना है कि मरने के बाद वो अजीब सी रोशनी को देख पाते हैं। कुछ का कहना है कि वो किसी की आवाज़ को सुन पाते हैं। तो आज की इस कहानी में हम यही देखेंगे कि इंसान मरने के बाद कहाँ पे जाता है और उसके साथ क्या होता है। तो कहानी की शुरुआत होती है कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स के साथ। पहली है कर्टनी, जो कहानी की मेन कैरेक्टर है। दूसरी है मार्लो, जो खुद को बहुत समझदार समझती है लेकिन वह है नहीं। तीसरा है रॉय, जो सबसे समझदार स्टूडेंट है। चौथी है सोफिया, जो बहुत ज़्यादा पढ़ाई करती है लेकिन बहुत ज़्यादा पढ़ाई करने के बाद भी खास रिजल्ट नहीं आते। और पांचवा है जेमी, जो सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ है। तो शुरुआत में हम जेमी को देख पाते हैं जो कि खाना खा रहा होता है और तभी कर्टनी इसके पास आती है और कहती है कि क्या तुम मेरे साथ मज़े करना चाहोगे। ये बात सुनकर जेमी काफ़ी शॉक हो जाता है लेकिन वो हाँ कर देता है। फिर कर्टनी कहती है कि अगर तुम्हें मज़े करना है तो तुम रात को बेसमेंट वाले एरिया में आ जाना। देन रात में हम कर्टनी को देख पाते हैं जो सोफिया को लेकर बेसमेंट वाले एरिया की तरफ जा रही होती है, जहाँ पर किसी भी स्टूडेंट्स का जाना मना था। यहाँ पहुंचकर हम बहुत सारे मेडिकल इक्विपमेंट्स को देख पाते हैं और तभी जेमी यहाँ पर आ जाता है। उसे लग रहा था कि वो तो मज़े करने वाला है, बट ऐसा था नहीं। कर्टनी ने यहाँ पर सोफिया और जेमी को इसलिए बुलाया था ताकि वो एक एक्सपेरिमेंट कर सके। कर्टनी अपने ऊपर एक एक्सपेरिमेंट करना चाहती थी जिससे वो पता लगाएगी कि मरने के बाद लोग क्या महसूस करते हैं, मरने के बाद लोग कहाँ पर जाते हैं, और इस चीज़ को एक्सपीरियंस करने के लिए कर्टनी को मरना पड़ेगा। तो इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए जेमी और सोफिया को कर्टनी की धड़कन रोकनी पड़ेगी और जब कर्टनी मर जाएगी उसके एक मिनट बाद दोबारा से कर्टनी को वापस भी लाना है। लेकिन सोफिया ये सुनकर काफ़ी डर रही थी। तब कर्टनी कहती है कि चिंता मत करो, अगर मैं मर गई तो मेरे मरने का इल्ज़ाम तुम्हारे ऊपर नहीं आएगा। फिर जेमी अपना प्रोसेस चालू करता है और वो कर्टनी की धड़कन को रोक देता है और अब कर्टनी मर चुकी होती है और साथ ही में कर्टनी के मरे हुए एक मिनट हो चुके थे, तो अब उसे दोबारा जिंदा भी करना था। लेकिन यहाँ जेमी और सोफिया मिलकर कर्टनी को होश में नहीं ला पाते। इससे सोफिया काफी डर जाती है और वो अपने सबसे स्मार्ट फ्रेंड यानी रॉय को मैसेज कर देती है और यहाँ आने के लिए कहती है। देन हम रॉय को देख पाते हैं जो मैसेज मिलते ही यहाँ पर आ जाता है और वो कर्टनी को दोबारा होश में लाने की कोशिश करता है। लेकिन अब हम कर्टनी को देख पाते हैं जो मरने के बाद आफ्टर लाइफ में पहुंच चुकी थी। मतलब वो शायद सपना देख रही थी जहां पर वो एक खूबसूरत से ब्रिज के ऊपर थी और यहाँ उसके चारों तरफ रोशनी थी। और फिर थोड़ी देर बाद रॉय कर्टनी को होश में ले आता है और जैसे ही कर्टनी होश में आती है यहाँ पर इनकी एक और फ्रेंड आ जाती है यानी मार्लो यहाँ पर आ जाती है। तो अब मार्लो को भी इस एक्सपेरिमेंट के बारे में सब पता चल जाता है, जिसके बाद कर्टनी अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताती है कि जब उसकी धड़कन रुक गई थी तब उसने क्या सारी चीज़ें देखी थी और साथ ही में जेमी ने कर्टनी के ब्रेन को रिकॉर्ड किया था। तो हम यहाँ देख पाते हैं कि कर्टनी जब मर गई थी तब उसके ब्रेन के अलग-अलग हिस्सों में कोई बिजली जैसी चीज़ चमक रही थी और इस एक्सपेरिमेंट के बाद कर्टनी थोड़ी सी बदल गई थी। अब दूसरे दिन जब ये सारे दोस्त मिलकर अपने क्लास में जाते हैं और यहाँ एक डॉक्टर इनसे काफ़ी मुश्किल सवाल पूछता है, तब कर्टनी सारे सवालों के जवाब काफ़ी आसानी से दे देती है। इसका मतलब उस एक्सपेरिमेंट के बाद कर्टनी का आईक्यू काफ़ी बढ़ गया है, वो अब काफ़ी स्मार्ट हो गई है और ये जानने के बाद बाकी दोस्त भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे। लेकिन अब हम कर्टनी को देख पाते हैं जो अपने घर पे थी और वो काफ़ी अजीब चीज़ों को हेलुसिनेट कर पा रही थी। कर्टनी को ऐसा लग रहा था कि कोई उसके घर के अंदर घुस आया है, बट ऐसा कुछ नहीं था, ये बस एक उसका वहम था। मतलब कि एक्सपेरिमेंट की वजह से उसकी आईक्यू ज़रूर से बढ़ गई है, लेकिन साथ ही में उसे वहम वाली बीमारी हो गई है। देन इस रात हम जेमी को देख पाते हैं और वो भी अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट करवाता है। तो सबसे पहले जेमी की धड़कन को रोक दिया जाता है, जिसके बाद जेमी अपने आफ्टर लाइफ में या फिर कह लो अपने सपने में पहुंच जाता है, जहां पर जेमी एक लड़की के साथ बाइक चला रहा था और वो काफी खुश था। और तभी सारे दोस्त मिलकर जेमी को होश में ले आते हैं और जेमी यहाँ पर काफ़ी खुश था क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट दोबारा से सक्सेसफुल हो गया था। और एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होने की खुशी में ये सारे दोस्त मिलकर पार्टी करते हैं। और दूसरे दिन जब ये सारे दोस्त हॉस्पिटल जाते हैं और कुछ पेशेंट्स का ध्यान रखते हैं, तब जेमी एक पेशेंट की जान बचा लेता है एक सही दवाई को देकर। इसका मतलब अब जेमी भी काफ़ी स्मार्ट हो गया है। लेकिन साथ ही में जेमी को भी हेलुसिनेशन होने लगता है। जेमी रोड के बीच में एक लड़की को देख पाता है जिसे कि जेमी ने अपने सपने में देखा था। देन फिर एक और रात हम सोफिया को देख पाते हैं जो अपने दोस्तों के पास जा रही थी, लेकिन उसकी मॉम उसे रोक लेती है। सोफिया की मॉम उससे कहती है कि तुम कहीं नहीं जाओगी और घर पे बैठकर पढ़ाई करोगी, तुम बहुत कमज़ोर हो। तो सोफिया ना चाहते हुए भी पढ़ने के लिए घर पे रुक जाती है। और दूसरी तरफ हम मार्लो को देख पाते हैं और अब एक्सपेरिमेंट करने की बारी इसकी थी, लेकिन मार्लो कहती है कि तुम मुझे तीन मिनट तक मरने के लिए छोड़ देना, तीन मिनट के बाद तुम मुझे होश में ले आना। ऐसा इसलिए क्योंकि मार्लो चाहती थी कि अगर वो तीन मिनट तक मरी हुई रही तो उसमें शायद ज़्यादा स्पेशल पावर्स आ जाएं। और अब दोबारा से वही चीज़ होती है। सबसे पहले मार्लो की धड़कन को रोक दी जाती है, फिर मार्लो अपने आफ्टर लाइफ या फिर कह लो सपने में पहुंच जाती है, जहां पर वो काफ़ी अजीब चीज़ें एक्सपीरियंस कर रही थी। वो कभी पानी में थी तो वो काफ़ी अजीब जगह में थी। और अब मार्लो के मरे हुए तीन मिनट हो चुके थे, तो अब उसे होश में लाने की कोशिश की जाती है, लेकिन वो होश में नहीं आ रही थी। हम मार्लो को देख पाते हैं जो अपने सपने में अपने सामने एक लाश को देख पाती है।
लेकिन मार्लो कुछ समझ नहीं पाती। लेकिन किसी तरीके से रॉय मार्लो को दोबारा से होश में ले आता है और अब यहाँ मार्लो भी काफ़ी खुश थी कि अब वो भी स्मार्ट हो गई है। लेकिन तभी यहाँ पर रोते हुए सोफिया आती है। सोफिया बताती है कि उसकी माँ उसे पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर रही है, क्योंकि सोफिया पढ़ाई में बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और अब वो भी चाहती है कि वो भी स्मार्ट बन जाए और स्मार्ट बनने के लिए ऑब्वियसली उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करना ज़रूरी है। तो अब ये लोग इसी टाइम पर सोफिया के ऊपर भी एक्सपेरिमेंट चालू कर देते हैं। सबसे पहले सोफिया की धड़कन रोक दी जाती है, फिर सोफिया अपने आफ्टर लाइफ में पहुंच जाती है और एक मिनट होने के बाद दोबारा से सोफिया को होश में लाया जाता है। लेकिन अब यहाँ पर टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका था। इस वाले कमरे में साफ सफाई करने के लिए लोग आने वाले थे, यानी अगर ये लोग यहाँ से ना निकल पाए तो ये सारे दोस्त यहीं पर पकड़े जाएंगे। लेकिन सारे दोस्त मिलकर जल्दी से सोफिया को होश में लाते हैं, अपनी गाड़ी में डालते हैं और यहाँ से गाड़ी भगाकर निकल जाते हैं। और फिर ये लोग दोबारा से पार्टी करने के लिए जाते हैं। लेकिन हम यहाँ कर्टनी को देख पाते हैं जो कि एक बच्ची को देख पाती है, लेकिन ये सब कुछ उसका वहम था। और दूसरी तरफ हम सोफिया को देख पाते हैं जो कि एक्सपेरिमेंट करवाने के बाद काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड लग रही थी। और अब सोफिया जेमी को पकड़ती है और अपने घर ले जाती है और यहाँ पर जेमी और सोफिया इंटीमेट होते हैं। और यहाँ कमरे के बाहर सोफिया की माँ बार बार उसे चिल्ला रही थी और तब सोफिया काफ़ी कॉन्फिडेंट होकर बाहर आती है और अपनी माँ से कहती है कि अब बस बहुत हुआ, अब मैं आपके साथ नहीं रहूंगी, मैं अकेले जाकर रहूंगी। और ये कहकर सोफिया अपनी माँ को छोड़कर चली जाती है। और फिर हम रॉय को देख पाते हैं जो पार्टी के बाद मार्लो को घर छोड़ने के लिए आया था, लेकिन मार्लो यहाँ पर रॉय को घर जाने से रोक लेती है। मार्लो कहती है कि वो एक राज बताना चाहती है। मार्लो बताती है कि एक बार गलती से उसने एक पेशेंट को जान से मार दिया था। और ये सुनकर रॉय कहता है कि कोई बात नहीं, हमसे गलतियां हो जाती हैं, तुम भूल जाओ। लेकिन मार्लो चुप होने का नाम नहीं ले रही थी, इसलिए रॉय मार्लो को किस कर लेता है और अब ये दोनों इंटीमेट होते हैं। खैर अब ये दोनों रिलेशनशिप में भी आ चुके थे, जिसके बाद मार्लो पूछती है कि मैंने एक आदमी की जान ली है और मैं तुमसे प्यार भी करती हूँ, तो तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? तो रॉय कहता है कि उसने देखा है कि मार्लो अपने पेशेंट का अच्छे से ध्यान रखती है, अच्छे से ख्याल रखती है और मार्लो काफ़ी अच्छी लड़की है। तो रॉय के हिसाब से मार्लो काफ़ी अच्छी लड़की है। और इसके बाद हम कर्टनी को देख पाते हैं जिसे बार बार हेलुसिनेशंस आ रहे थे। और अब हम देख पाते हैं कि अतीत में कर्टनी के साथ क्या हुआ था। दरअसल कुछ सालों पहले कर्टनी की एक बहन हुआ करती थी जिसका नाम था टेस। और एक बार कर्टनी अपनी बहन को लेकर ड्राइव में गई हुई थी, लेकिन फ़ोन देखने के चक्कर में गलती से उसके कार का बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है और उस एक्सीडेंट में उनकी गाड़ी पानी के अंदर डूब जाती है, जहां पर कर्टनी की जान तो बच जाती है लेकिन उसकी बहन टेस की मौत हो जाती है। इसका मतलब कर्टनी जिस बच्चे को बार बार हेलुसिनेट कर रही थी वो बच्ची और कोई नहीं बल्कि कर्टनी की बहन टेस है। जिसके बाद हम जेमी को देख पाते हैं जो अपने घर पहुंचने के बाद दोबारा से एक लड़की को हेलुसिनेट करता है जिसे कि उसने अपने सपने में देखा था, और साथ ही में इसे किसी बच्चे की आवाज़ सुनाई दे रही थी और अब इस चीज़ से ये भी काफ़ी परेशान हो चुका था। तभी जेमी के पास कर्टनी का कॉल आता है। कर्टनी बताती है कि वो काफ़ी परेशान है, उसे बार बार हेलुसिनेशन वगैरह आ रहे हैं और ये सुनकर जेमी कहता है कि तुम घर पे रहो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। जिसके बाद हम कर्टनी को देख पाते हैं जो अपने घर पे थी और खुद का एक वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी, जिसमें वो कहती है कि मेरी गलती के वजह से मेरी बहन की मौत हुई और अब मेरी बहन मेरा पीछा कर रही है। और ये वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद कर्टनी अपने घर पे अपनी बहन की आत्मा को देख पाती है और ये देखकर कर्टनी काफ़ी डर जाती है और यहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन भागने के चक्कर में वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाती है, जिस वजह से कर्टनी की यहीं पर मौत हो जाती है। और फिर दूसरी सुबह सारे दोस्तों को ये खबर मिलती है और ये सुनकर सारे दोस्त काफ़ी दुखी थे और काफ़ी डर चुके थे कि अब उनके एक्सपेरिमेंट के बारे में सारे लोगों को पता चल जाएगा और इन सारे लोगों का करियर ख़त्म हो जाएगा। और फिर जेमी यहाँ पर रॉय से कहता है कि तुम तो हमारे साथ नहीं थे, तुमने अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं किया है, तो तुम चले जाओ और अपने करियर को बचा लो। बट रॉय कहता है कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा और जो तुम्हारे साथ होगा वो मेरे साथ भी होगा। मतलब रॉय अपने दोस्त का साथ नहीं छोड़ता। जिसके बाद ये लोग सोचते हैं कि ये अपने एक्सपेरिमेंट के सारे डिटेल्स को, सारे प्रूफ्स मिटा देंगे, बट इनके एक्सपेरिमेंट के रिलेटेड थोड़े बहुत डिटेल्स कर्टनी के फ़ोन में भी थे। लेकिन पता चलता है कि हॉस्पिटल वालों ने कर्टनी का फ़ोन कर्टनी के लाश के साथ रखा हुआ है और कर्टनी की डेड बॉडी इसी हॉस्पिटल के बेसमेंट वाले एरिया में है। तो अब मार्लो का काम था कि वो बेसमेंट में जाके कर्टनी के फ़ोन को ढूंढ कर लाए। खैर अब मार्लो बेसमेंट वाले एरिया में जाती है जहां पर सारे मुर्दे लोगों को रखा जाता है और यहां पे वो कर्टनी के फ़ोन को ढूंढ लेती है, लेकिन पता नहीं इसको क्या सूझता है, ये कर्टनी के डेड बॉडी को निकाल कर देखती है और फिर दोबारा उसे वापस रख देती है। लेकिन फिर अचानक से यहाँ की लाइट्स चली जाती है और मार्लो अपने सामने मर्डरर लिखा हुआ देख पाती है और फिर अचानक से सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। मतलब मार्लो भी यहाँ पर हेलुसिनेट कर रही थी। देन हम दोबारा जेमी को देख पाते हैं जो अपने घर पे था और दोबारा उसे किसी बच्चे की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जिससे कि जेमी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था। और अब सारे दोस्त दोबारा से इकट्ठा होते हैं और यहाँ पे मार्लो कर्टनी का फ़ोन लेकर आ गई थी, जिसमें वो कर्टनी के आखिरी वीडियो को देख पाते हैं, जहां पर कर्टनी कह रही थी कि उसकी गलती की वजह से उसकी बहन की मौत हुई है और अब उसकी बहन की आत्मा उसके पीछे पड़ गई है। और ये वीडियो देखने के बाद जेमी कहता है कि उन्होंने अपने पास्ट में कोई गलत काम किया है, जिस वजह से वही गलत काम अब इनको परेशान कर रही है। लेकिन रॉय कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये बस उनका हेलुसिनेशन है।
लेकिन अब जेमी बताता है कि कुछ सालों पहले वो एक लड़की से मिला था और जेमी ने उस लड़की को प्रेग्नेंट कर दिया था और फिर जेमी उस लड़की को छोड़कर भाग आया। इसका मतलब जेमी जिस लड़की को हेलुसिनेट कर रहा था वो लड़की जेमी की गर्लफ्रेंड है। और जेमी की बात सुनकर सोफिया बताती है कि उसने भी एक गलत काम किया है। जब सोफिया सत्रह साल की थी तब उसके स्कूल में एक लड़की थी जो काफ़ी स्मार्ट थी और पढ़ने में काफ़ी अच्छी थी, जिसे देखकर सोफिया काफ़ी जेलस फील करती थी। और फिर सोफिया ने उस लड़की की न्यूड फोटोज पूरे स्कूल में वायरल कर दी थी, जिस वजह से स्कूल के सारे बच्चों ने उस लड़की का बहुत मजाक बनाया था। और इसीलिए सोफिया को भी बार-बार एक लड़की के बारे में हेलुसिनेशन हो रहा था। और यहाँ पे मार्लो के बारे में तो हमें पता ही है कि उसने क्या गलत काम किया है। मार्लो ने रॉय को बताया था कि उसने एक पेशेंट को गलती से जान से मार दिया था और इसीलिए मार्लो को बार-बार एक पेशेंट दिखाई दे रहा था। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जिसके ऊपर भी एक्सपेरिमेंट हुआ है वो हेलुसिनेशन कर रहे हैं और हेलुसिनेशन उनको क्यों हो रहा है। तो अब हम सोफिया को देख पाते हैं जो समझ गई थी कि उसको अपनी गलती को सुधारना पड़ेगा, तभी उसके साथ जो हेलुसिनेशन वगैरह हो रहे हैं वो रुक जाएंगे। तो अब सोफिया उसी लड़की से मिलने के लिए जाती है जिसका फोटो उसने वायरल कर दिया था। तो अब सोफिया इस लड़की के पास आकर माफ़ी मांगती है और कहती है कि मुझे माफ़ कर दो, स्कूल के टाइम पर जिसने तुम्हारा फ़ोटो वायरल किया था वो मैं हूँ, मैंने ही तुम्हारे फ़ोटो को पूरे स्कूल में वायरल कर दिया था, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। और लकीली ये लड़की सोफिया को माफ़ कर देती है, जिस वजह से सोफिया को हेलुसिनेशंस आने बंद हो जाते हैं। और ये देखने के बाद जेमी भी समझ गया था कि उसको भी अपनी गलती सुधारनी पड़ेगी, जिसके बाद जेमी अपनी उसी गर्लफ्रेंड से मिलने के लिए जाता है जिसे कि वो प्रेग्नेंट करके छोड़ आया था। यहाँ पहुंचकर जेमी देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड का एक बेटा भी है, शायद वो जेमी का ही बेटा हो सकता है। तो अब यहाँ पे जेमी अपनी गर्लफ्रेंड से माफ़ी मांगता है और अपनी गर्लफ्रेंड और उसके बेटे को अपना लेता है। तो इस तरीके से जेमी भी अपनी गलती को सुधार लेता है। जिसके बाद हम रॉय को देख पाते हैं जो मार्लो के पास जाता है कि अब मार्लो को भी अपनी गलती को सुधारना पड़ेगा और अगर मार्लो को अपनी गलती सुधारनी है तो उसने एक पेशेंट को जान से मारा है, इस बारे में उसे पुलिस को बताना पड़ेगा। लेकिन अगर मार्लो ने ऐसा किया तो मार्लो जो कि एक डॉक्टर बनना चाहती है वो कभी नहीं बन पाएगी। और ये सोचकर मार्लो अपनी गलती को सुधारने के लिए मना कर देती है। लेकिन फिर मार्लो को दोबारा से हेलुसिनेशन होता है, जहां पर मार्लो दोबारा से उसी पेशेंट को देख पाती है जिसे कि उसने जान से मार दिया था। और इस हेलुसिनेशन के बाद मार्लो भी काफ़ी परेशान हो चुकी थी और अब मार्लो भी अपनी गलती को सुधारने के लिए मान जाती है। देन मार्लो रॉय को एक मैसेज करती है जिसमें वो लिखती है कि मुझे अब इस चीज़ को रोकना है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। और फिर मैसेज मिलने के बाद रॉय अब मार्लो को ढूंढने के लिए जाता है और हम यहाँ मार्लो को देख पाते हैं जो कि बेसमेंट वाले एरिया में आकर खुद के ऊपर दोबारा से एक्सपेरिमेंट कर चुकी थी, मतलब खुद की दिल की धड़कनें वो रोक चुकी थी।
और अब दोबारा से मार्लो अपने आफ्टर लाइफ या फिर कह लो अपने सपने में पहुंच चुकी थी। और यहाँ पहुंचकर मार्लो उसी पेशेंट को देख पाती है जिसे कि उसने जान से मारा था। और अब मार्लो इस डेड बॉडी से माफ़ी मांगती है, कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मेरी गलती की वजह से तुम्हारी जान गई है। लेकिन ये डेड बॉडी मार्लो को माफ़ नहीं करती, बल्कि मार्लो को जान से मारने की कोशिश करती है। और दूसरी तरफ रियल लाइफ में रॉय यहाँ मार्लो को होश में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो मार्लो को होश में नहीं ला पाते, क्योंकि हम देख पाते हैं कि मार्लो अपने सपने में भी मर चुकी थी। उस डेड बॉडी वाले पेशेंट ने मार्लो को उसके सपने में भी जान से मार दिया था, जिस वजह से अब मार्लो कंप्लीटली मर चुकी थी। अब उसे दोबारा होश में लाया नहीं जा सकता। लेकिन रॉय हार मानने को तैयार नहीं था। वो एक इंजेक्शन लेता है और मार्लो को लगा देता है, जिसके बाद हम देख पाते हैं कि मार्लो अपने सपने में दोबारा से जिंदा हो जाती है और मार्लो अपने सपने में कर्टनी को भी देख पाती है। कर्टनी यहाँ मार्लो को समझाती है कि उसे अपने आप को माफ़ करना होगा, तब जाकर उसका ये हेलुसिनेशन वाला प्रॉब्लम ख़त्म होगा। और इसके थोड़ी देर बाद मार्लो होश में आ जाती है। इसका मतलब मार्लो अपने आप को दोषी मानती थी, बट उसको खुद को माफ़ करने की ज़रूरत थी। तो जैसे ही मार्लो ने खुद को माफ़ किया, सब कुछ ठीक हो गया। जिसके बाद ये एक्सपेरिमेंट के रिलेटेड जितने सारे इन्फॉर्मेशन इनके पास थे वो सब कुछ वो पानी में फेंक देते हैं, ताकि दोबारा कोई इस एक्सपेरिमेंट को ना कर सके। और फाइनली चार दोस्तों के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई और मेरा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।